Hello friends, welcome back to my channel. aaj ki video में हम आपको बताएंगे कि आप pinterest एप्लीकेशन से किसी video को kaise download kar sakte hain। लेकिन उससे पहले हम आपको ये बताना चाहेंगे कि pinterest एप्लीकेशन को ज़्यादातर फ़ोटोज़ के लिए यूज़ किया जाता है। अगर हम pinterest एप्लीकेशन पर किसी टॉपिक को सर्च करते हैं तो उससे रिलेटेड फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हमारे सामने आ जाते हैं। हम उन वीडियोज़ को kaise download kar sakte hain ये aaj ki video में हम आपको बताने वाले हैं। तो Guys, video को शुरू करने से पहले video को एक लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर दीजिए। उसके सामने के बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। तो Guys, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम आ गए हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि आप pinterest video को kaise download kar sakte hain। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में pinterest एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो Guys, हमने यहाँ पर pinterest एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। अब यहाँ पर आपको उस video को सिलेक्ट कर लेना है जिस video को आप download करना चाहते हैं। अब आपको ऊपर की तरफ एक वॉच का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने वीडियोस प्ले हो जाती हैं। अब यहाँ पर आपको उस video को सिलेक्ट कर लेना है जिसको आप download करना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पर इस वाली video को सिलेक्ट कर लिया है। अब हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है शेयर का, हमें उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। हमें उसे लेफ़्ट साइड की तरफ स्क्रॉल करना है। अब हमको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कॉपी लिंक का, हमें उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो Guys, आप देख सकते हैं कि video का लिंक कॉपी हो गया है। उसके बाद हमको बैक आ जाना है। अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो Guys, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। अब आपको यहाँ सर्च बार में टाइप करना है W W W dot Google dot com. इसके बाद हमें इसे सर्च कर देना है। तो Guys, आप देख सकते हैं कि गूगल ओपन हो गया है। अब यहाँ सर्च बार में आपको टाइप करना है pinterest video downloader. तो Guys, हमने यहाँ पर इसे सर्च कर दिया है। अब हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। हमारे सामने जो पहली वेबसाइट आती है हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम उस पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है।
हमें उसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ पर हमें video download करने का ऑप्शन मिल जाएगा। हम यहाँ से pinterest video को download कर सकते हैं। जिस video का लिंक हमने कॉपी किया था उसे हमें यहाँ सर्च बॉक्स में पेस्ट कर देना है। तो हमने यहाँ पर उस video का लिंक पेस्ट कर दिया है। अब हमें यहाँ पर एक download का बटन दिखाई देगा, हमें उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो सर्चिंग शुरू हो जाती है। अब आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं कि जिस video का लिंक आपने कॉपी किया था वो video यहाँ पर शो हो रही है। अब उस video के नीचे आपको एक download का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ आपको नीचे की तरफ एक थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ पर आपको download का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपकी video download हो जाती है। तो हमारी video download हो गई है, यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कि हमारी video प्ले हो गई है यहाँ पर। तो गाइज़ हम उम्मीद करते हैं कि आप ये अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि pinterest video को कैसे download किया जाता है। हमने इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप लोग उस लिंक पे क्लिक करके इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं।
I hope आपको ये video पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई हो तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके सामने के बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो गाइज़ अब हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई video में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।